नमस्कार साथियों, elanvital Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला में आपका स्वागत है। पिछले कुछ अरसे से निरंतर मन में रहा है कि मुझे energy कॉन्शियसनेस डिसेमिनेशन यानी मानवीय ऊर्जा के प्रति जागरूकता के लिए काम करना है। वास्तव में मुझे स्वयं energy के प्रति जागरूकता जिंदगी के पाँच दशक बीतने के बाद हुई। सोचती हूँ, यदि यही energy कॉन्शियसनेस का एहसास उम्र के फॉर्मेटिव फेज में हो जाए तो जिंदगी को और बेहतर ढंग से जिया जा सकता है। इसी दृष्टिकोण से आपसे अपने विचार, अपनी सोच साझा करने के लिए ये पॉडकास्ट Sumedha Kataria टॉक्स, इसका शीर्षक दिया है एलॉन विताल, जो एक फ्रेंच फ्रेज है जिसका मतलब है हमारे भीतर निहित सृजन शक्ति जो संवर्धन और एडेप्टेशन, ग्रोथ और अनुकूलन के लिए इच्छुक है, तैयार है। शब्दकोश में ऊर्जा के अर्थ खोजते हैं तो हमें गतिज, स्थितिज ऊर्जा, विद्युत, ध्वनि, यांत्रिक, सौर ऊर्जा इत्यादि इत्यादि अर्थ मिलते हैं। मूल अर्थ हमारे कार्य करने की क्षमता ही ऊर्जा है। मानवीय ऊर्जा की जब हम बात करते हैं तो ये हमारे भीतर बिखरी हुई तरंगे हैं, जीवंत इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, जिन्हें कहीं ची और कहीं की कहा जाता है। इन तरंगों का प्रवाह या फ्लो जितना लचीला, शांत, सरल और सुगम होता है, उतना ही हम सही फोकस कर सकते हैं, अपनी बात को सही से व्यक्त कर सकते हैं। काबिले गौर बात यह है कि इस अंदरूनी ऊर्जा का प्रवाह शरीर के अलग भागों में कभी-कभी खंडित, बाधित या कुंद हो जाता है। ठीक वैसे ही जैसे नदी में जल का प्रवाह किसी चट्टान के आगे आ जाने से बाधित हो जाए। ऐसे में हमारा मूड, एकाग्रता और स्वास्थ्य को प्रभावित होता है, एडवर्सली अफेक्ट होता है, थकन होती है, क्रोध आता है या अनमस्क हो जाते हैं हम। साथियों, नींद, आराम, भोजन, ध्यान, मनन, पठन, संगीत, कला, साहित्य, फिजिकल एक्सरसाइजेस, ये एनर्जीज की जरूरत है चार्जिंग के लिए। इस पॉडकास्ट के माध्यम से आपको साथ लेके इसी दिशा में चलना चाहती हूं कि आओ मिलकर सोचें, चर्चा करें, एक दूसरे से सीखें और साझा करें। ऊर्जा अपरिमित जो हम सब में है उसको जानें और कैसे सही दिशा में उसे लगाकर अपने लिए बेहतर परिवेश का निर्माण करें। हो सकता है गुलशन न कर सकें जहां को, पर चलो कांटे ही थोड़े कम कर दें, गुजरें जिधर से हम। फिजिकल या शारीरिक energy अभिप्राय बहुत सक्रिय रहने की या बिना थके अत्यधिक श्रम करने की क्षमता।
पर जहां व्यक्तित्व ऊर्जावान होता है वहां क्षमता की सीमाएं खत्म हो जाती हैं। बस एक ही चेष्टा रहती है, ध्येय की प्राप्ति, मकसद को पाना, लक्ष्य तक पहुंचना। यानी energy के साथ जरूरी है ध्येय, चिड़िया की आंख की मानिंद एकाग्रता, फोकस कुछ प्राप्त करने का। और मैंने देखा है, महसूस किया है कि जहां मकसद निजी ना होकर, केवल अपने हित को न सोचकर बड़ा मुकाम, बड़ी सोच, अपने निजपन की परिधि से बाहर सामाजिक या सामान्य हित का होता है, तो उसे पाकर सुख और खुशी की जो अनुभूति होती है वो अवर्णनीय होती है, इनडिस्क्राइबेबल, शब्दों से परे, अलग ही प्रकार के आनंद की परिचायक। साथियों, FC college for women Hisar में अध्यापन कार्यकाल में एनएसएस की बच्चियों को फील्ड में काम करते देखती तो पाती क्या गजब का फर्क ले आती थी वो दूसरों की सोच में, धरातल पर। और फिर सफाई अभियान होता या साक्षरता, कंटीली झाड़ियों को सफा करना होता या ग्रीन क्लीन कैंपस के लिए जुटना, आई डोनेशन प्लेज कैंपेन होता या गरीब बच्चों के लिए गर्म कपड़े इकट्ठा करना या किताबें जुटाना। हैरान कर देती थी मुझे छात्राओं की energy. सच सलाम है मेरे एनएसएस के साथीगण को कि मुझे बहुत हौसला मिला उनसे और कितने ही अभियान चलाने का हौसला, हिम्मत मिली, हार ना मानने की हिम्मत, जज्बा हम होंगे कामयाब का। पर थोड़ा सोचने की बात यह भी है कि हम में से कितने लोग परिचित हैं अपने में छिपी energy से और कितने लोग सोचते हैं अपनी energy को प्रयोग करने का, उसे दिशा देने का, उसे कुछ ऐसा कर गुजरने का जिससे खुशी मिले, अपने होने की खुशी, सार्थकता प्रतीत हो एक अच्छा नागरिक होने में। और कहीं ऐसा तो नहीं कि हमसे मिलकर किसी की energy कम हो जाए या हमारी अभिव्यक्ति या शब्दों से नेगेटिविटी पहुंचे दूसरों तक। और अगर हमने अपनी पॉजिटिव energy का ऑडिट करना हो तो हम खुद को एक से दस में से कितने नंबर देंगे? सच सच बताना साथियों, बताएंगे ना? अब जबकि फागुनी रंग फिजा में बिखरे हुए हैं, प्रकृति का स्वाभाविक और सुंदर स्वरूप हरितमा में, हवा की मस्त चाल में, फूलों की कोंपलों में, पत्तों की थिरकन में महसूस कर सकते हैं। ऐसे में elanvital वो अंदरूनी ऊर्जा जो हमें जीवंत बनाती है। इसी की प्रथम कड़ी है ऊर्जा अपरिमित। हम में सतत प्रवाहशील अपार ऊर्जा जिसे चैनलाइज कैसे करें ताकि हम जागरूकता की उच्च अवस्था पे जा सकें, हायर कॉन्शियसनेस लेवल पर। और यही नहीं कि एनर्जीज को हर परिप्रेक्ष्य से जानें, बल्कि यह भी सुनिश्चित कर सकें कि हमारी एनर्जीज डिप्लीट ना हो, हम ऊर्जित भी रहें, इतना चार्ज्ड भी कि कोई हमसे मिले तो एनर्जाइज हो जाए। तो साथियों, सेल्फ एक्सप्लोरेशन, आत्मान्वेषण की इस यात्रा पे चलना चाहेंगे आप मेरे साथ? आपके कमेंट्स और इनपुट्स का इंतजार रहेगा। जल्द ही फिर मिलेंगे।